क्या आप अपने पीरिट्स में सानेटरी पैट्स के बिना रह सकते हों? आज भी ऐसे कई गाउं हैं जहां पर पैट्स मौजूद नहीं है तो आप और पैट्स क्यों नहीं इस्तमाल करते हैं? अपने ले नहीं पाते हैं, वो अपने कपड़े से ही कर लेते हैं क्योंकि हमारे यहां से बजार दूर है और कोई जाने बाला भी नहीं है घर पे तक ब्रकाइय उूज कर लेटे हैं। पापा घर पे उंसे बोलने में तो आप्पढ़ा यूज जारती थी तो हम लिए फाफ यूज कर लेते हैं... ंवेक भीक तो तुक्ड़ा हमें धूब IT open में घ्लते हैं यर दूकान किलते हैं.. कि यह दो कपरे थे तो घुनक प्रावादा उस कि आता है। एक देन तो बर जाग देते हैं कुपड़े वज़ते हैं, कपड़ी ले ले लेते हैं पहले क्या था कि कपड़े भी नहीं थे, तो उसको कपड़े में जिसे बगएरा ये राख वाक है इसको भरके इसको र्याक को फेक के सुखा के दुबारा ले ले लेते हैं तो आप पढ़े कहां तक हो एट आपने आगे जूरी पढ़ा आगे पढ़ अगे पढ़ना था पर मामारी के चकर में पढ़ने ही पाए और इसकूल जाते थे वहाँ पे दाग लग जाता तो दिक्कत होती थी कपड़ा रखने में पैड मिल नहीं पाते थे वहां से दूर पढ तो आप का स्कूल जाते हो? नहीं, मैं स्कूल नहीं जाती हूँ, मेरे ममा मुझे जानी ही देती उससे ऐसा है आपको लगता है कि आपका कोई क्लास शूट गया जिसकी वगे चापको पढ़ाई में निक्तान हो रहा है हाँ, ऐसा हुआ है हाँ, एक बार ऐसा हुआ था, जब मेरे फैमिली बाहर चले गई थी, तो फिर मैंने इसको दो हिस्सों में काटकर यूज किया था आपको पैड असानी से मिल जाता है? नहीं, मुझे पैड ऐसीली नहीं मिलता है जब मेरे ममी या पापा गाउं से बाहर जाते हैं, तो वो मेरे लेके आते हैं मालती जैसी और लड़ियों की हेल्प के लिए, एवर्टीन ने एक इनिशेटिव लिया है जो पीरिट केर अडॉप्शन प्रोग्राम जिसके अंतरगत आपके द्वारा बताए गए वो गाउं जहां पर पैड दूर दूर तक अवलेबल नहीं है वहां पर एवर्टीन सैनेटरी प्राड अवलेबल कराएंगे आपका एक शेर एक लड़की को बिमारी से और उसके स्कूल छूटने से बचा सकता है